अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे। तो गाइस, आज हम एक कप गेहूं के आटे से आपके साथ में ऐसे नाश्ते की रेसिपी शेयर करने वाले हैं जो आप देखने के बाद अपने आप को रोक नहीं पाएंगे बनाने से। इतना स्वादिष्ट, इतना जायकेदार है और घर की ही चीज़ों से हम आपको बनाना बताएंगे गाइस। बहुत ही बेहतरीन रेसिपी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, वीडियो को भगाकर या स्किप करके बिल्कुल मत देखिए। यहाँ पर हमने एक बड़ा बर्तन ले लिया है, इसके अंदर हम डाल देते हैं एक कप गेहूं का आटा। उसके बाद में एक बड़े साइज का प्याज यहाँ पर मैं बारीक कट करके डाल देती हूँ। इससे हमारे नाश्ते के अंदर बहुत ही क्रंचीपना रहेगा और नाश्ता खाने में बहुत ही जायकेदार लगेगा। यहाँ पर मैं बारीक कट करके एक शिमला मिर्च और एक गाजर डाल दूँगी। उसके बाद में गाइस हम इनको डालने के बाद में हाफ चम्मच डाल देते हैं इसमें साबुत जीरा। इससे हमारे नाश्ते का जो स्वाद रहेगा, जायका रहेगा, वो बहुत ही अनोखा रहेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमने जीरा डाल दिया है। उसके बाद में अब यहाँ पर मैं हाफ चम्मच डालूंगी कुटी हुई लाल मिर्च। उसके बाद हाफ चम्मच यहाँ पर मैं डालूंगी मिर्ची पाउडर, ये भी तीखी वाली है। उसके बाद में यहाँ पर मैं डालूंगी हाफ चम्मच धनिया पाउडर। उसके बाद यहाँ पर मैं डालूंगी स्वाद के अनुसार यानी हस्बे जायका नमक डालूंगी। स्नैक में नमक जो है थोड़ा कम ही डालिए, क्योंकि स्नैक में नमक जब ज़्यादा होता है तो खाने में अच्छा नहीं लगता है। नमक थोड़ा कम ही स्नैक में डालिए, ये मैं आप लोगों को हर रेसिपी में बताती हूँ। अब यहाँ पर मैं पानी डालूंगी और पानी डालकर एक इनका घोल यानी बैटर बना लूँगी। तो यहाँ पर हमने एक कप सूजी लिया है और एक कप हमने पानी लिया है। सॉरी गाइस, एक कप हमने गेहूं का आटा लिया है और एक कप हमने यहाँ पर पानी लिया है। तो मैं टोटल पूरा एक कप पानी जो अपना है उसको मैं डाल दूंगी। तो एक कप गेहूं के आटे में हमने एक कप पानी डाला है। यही मेज़रमेंट आप भी कीजिए, ज़्यादा पतला इससे मत कीजिए गाइस। अब इनको डालने के बाद में हम क्या करेंगे, इनको बढ़िया से अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं ना, इसी तरीके से हमें इनको मिक्स कर लेना है। तो चलिए हम इनको मिक्स कर लेते हैं बढ़िया से, एकदम अच्छे से इनको मिक्स करेंगे गाइस। और मिक्स करने के बाद में यहाँ पर मैं डाल दूंगी जो है एक चुटकी, वो मैं डालूंगी खाने वाला सोडा। सोडे से क्या होगा, हमारा जो नाश्ता बनेगा वो एकदम स्पंची बनेगा, एकदम खस्ता बनेगा, एकदम जो है अंदर से सॉफ्ट रहेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमने जो है सोडे को डाल दिया है गाइस। और सोडा डालने के बाद में यहाँ पर मैं एक चुटकी के इतना, एक से डेढ़ चुटकी इतना मैं यहाँ पर चाट मसाला डाल दूंगी। इससे हमारा जो नाश्ता बनेगा बहुत ही अच्छा, बहुत ही चटपटा बनेगा। तो चलिए चाट मसाला डालने के बाद में गाइस यहाँ पर मैं इनको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ।
तो यहाँ पर जब तक मैं मिक्स कर रही हूँ तब तक आप लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें। दोस्तों में, रिश्तेदारों में, व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपी को शेयर करें। चैनल पर अभी तक आप लोग नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस तरीके से रेसिपी देखने के लिए। यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर पैन चढ़ा दिया है। पैन में हमने तेल डाल दिया है गाइस, और तेल हमारा मीडियम गर्म है। हम गेहूं के आटे से बना रहे हैं तो तेल को ज़्यादा गर्म नहीं रखेंगे। तेल हमारा यहाँ पर मीडियम गर्म होना चाहिए। जब हम अपने बैटर को डालेंगे तो हमारा तेल जो है वो और भी ठंडा पड़ जाएगा, तो इसलिए अब इस टाइम पे हमें गैस को अपने फास्ट कर देना है। तो अब फास्ट आंच पर इनको हम फ्राई करेंगे और जब ये एक तरफ से पक जाएंगे, दूसरी तरफ से भी हल्के पक जाएंगे, तब उसके बाद में हम गैस को फिर से मीडियम करेंगे। यकीन मानिए गाइस, ये हमारा जो नाश्ता है ये समोसे कचौड़ी को भी फेल कर देगा। बहुत ही जायकेदार, बहुत ही स्वादिष्ट है। जो भी इस नाश्ते को खाता है बस यही पूछता है कि इसको आपने कैसे बनाया है। सुबह के भागम दौड़ में, बच्चों के टिफिन में, शाम के हल्की फुल्की भूख में, जब भी आपका दिल कहे तब भी आप इस नाश्ते को बनाकर खा सकते हैं। वो भी बहुत ही हेल्दी तरीके से हमने इनको बनाया है। अगर आपके पास शिमला मिर्च गाजर नहीं है तो आप उसकी जगह पे जो है आलू भी डाल सकते हैं, या फिर आपके घर में कोई और सब्जी पड़ी है तो वो भी डाल सकते हैं, वरना फिर आप उसको स्किप कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कलर कितना प्यारा आया है गाइस, बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है हमारा नाश्ता। तो चलिए इनको एकदम क्रिस्पी करारा जो है फ्राई करते हैं। ये गाइस सिर्फ ऊपर से ही नहीं, अंदर तक जो है एकदम क्रिस्पी हो जाते हैं। तो देख सकते हैं हम इनको फ्राई कर रहे हैं और ये हमारा जो नाश्ता है ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा कलर लेके आया है। देख सकते हैं दिखने में ही आपको कितना खूबसूरत दिख रहा है गाइस। तो इसी तरीके से इनको हम उलट पलट कर बढ़िया से कर लेते हैं फ्राई। तो देख सकते हैं ना, दोनों तरफ से इसका जो कलर है वो बहुत ही खूबसूरत आया है गाइस। इसी तरीके से आपको भी करना है। हमने कोई हल्दी नहीं डाला, कुछ नहीं डाला है, लेकिन आप कलर देख सकते हैं कितना प्यारा आया है गाइस। तो इसी तरीके से हम सारे नाश्ते को अपने बनाकर तैयार करेंगे गाइस। तो आप लोग हमारी वीडियो में आकर हमारे चैनल पर देख सकते हैं, आपको बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही जायकेदार रेसिपियाँ मिल जाएगी जो हम घर की ही चीज़ों से बनाकर आप लोगों के साथ में शेयर करते हैं। कोई ऐसा चीज़ हम नहीं डालते हैं जो हमारे घर में मौजूद ना हो या फिर महंगा हो, हमारी बजट ना हो। अगर बजट ना भी हो गाइस तो हम उसका सोल्यूशन भी आपको बताते हैं कि आप जो है इन चीज़ों, इनको कैसे बना सकते हैं, क्या ऐसा कर सकते हैं जिसके बगैर भी ये नाश्ता, ये रेसिपी आप बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए हमने इनको निकाल लिया है। तेल को अच्छे से दबा देंगे दूसरे चम्मच से तेल, ताकि अच्छे से निकल जाए, इसके अंदर तेल ना रहे। और बाकी का भी बैटर इसी तरीके से डालकर और इनको भी फ्राई कर लेते हैं।
तो वापस से मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रही हूँ गाइस कि अगर वीडियो पसंद आ रही है, अभी तक आप लोग वीडियो में रुके हैं तो तहे दिल से आप लोगों का मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में, रिश्तेदारों में, व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपी को शेयर करें। चैनल पर आप लोग नए आए हैं, चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस तरीके से रेसिपी देखने के लिए। आप लोग जब चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो जो भी वीडियो मैं लेके आऊँगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुँच सकेगी और आप लोग इस तरीके से जो है डेली नई नई रेसिपियाँ देख सकते हैं। तो चलिए एक तरफ से ये भी फ्राई हो चुके हैं, अब दूसरी तरफ से इनको हम फ्राई करेंगे उसी तरीके से जैसे हमने पहले फ्राई किया है। उसके बाद में चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि हमारा जो नाश्ता है वो कंप्लीट कैसा तैयार हुआ है गाइस। यकीन मानिए समोसे कचौड़ी पकौड़ी को भी फेल कर दिया है और देख सकते हैं कि इस कैसी इनके अंदर जालियां फूट रही है। ये बहुत ही क्रंची हैं, बहुत ही क्रिस्पी हैं। हम जब इस नाश्ते को अपने घर में बनाते हैं तो हमारे घर वालों से लेके बच्चों से लेके बड़े तक को सबको पसंद आता है। एक बार आप बना कर देखिए, आपके भी घर वालों को बहुत ही पसंद आएगा गाइस, क्योंकि ये नाश्ता ही ऐसा है जो हमने घर की ही चीज़ों से बनाया है, लेकिन बहुत ही स्वादिष्ट है, बहुत ही जायकेदार है। तो देख सकते हैं ना, इसका कलर देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी टेस्टी ये हमारी रेसिपी जो है वो बनी होगी, आप देख सकते हैं। तो चलिए गाइस इसी तरीके से हम रेसिपी बनाकर अपना तैयार कर लिए हैं। तो चलिए फिर आपको दिखाते हैं कि हमारा फाइनल जो नाश्ता है वो बनकर कैसा तैयार हुआ है। तो देख सकते हैं गाइस, ये है फाइनल हमारे नाश्ते का कलर, उसका लुक कितना प्यारा आया है और कितना क्रिस्पी बना है। एकदम क्रिस्पी क्रंची है और क्रिस्पी क्रंची के साथ साथ जितना दिखने में ये खूबसूरत है उतना से उससे ज़्यादा कई गुना ज़्यादा गाइस ये खाने में टेस्टी भी है। तो चलिए गाइस इसी तरीके से बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए, अपने घर वालों को खिलाइए, बच्चों के टिफ़िन में दीजिए। सुबह के हल्की फुल्की भूख में या फिर शाम की हल्की फुल्की भूख में बना सकते हैं, breakfast नाश्ते में बना सकते हैं। कोई घर पे मेहमान आ जाए तो भी बना के आप उनको दे सकते हैं। रोटी सब्जी जब बनाने का दिल ना करे तो भी आप इनको बना सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट है, बहुत ही जायकेदार है। चलिए फिर मिलेंगे नए वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।